नमस्कार दोस्तों अगर आपने अब तक मेरा यूटूब चानल सब्स्राइब नहीं किया है तो कुरुपया सब्स्राइब वाले रेड बटन पे क्लिक कीजिए और नए वीडियो की जानकरी पाने के लिए घंटी वाले यानी बेल वाले आइकाउन पे क्लिक कीजिए जिससे आपको नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे इस लेक्चर में हम नाउन की पढ़ाई जारी रखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज हम पढ़ेंगे जेंडर जिसे हिंदी में लिंग कहा जाता है सबसे पहले हम पढ़ेंगे जेंडर टाइप्स यानि लिंग के प्रकार तो पहला प्रकार है मैस्किलिंग जिंडर यानि पुलिंग जिसका आर्थ है अनाउन डिनोट्स अ मेल अनिमल यानि एक ऐसा नाउन जिससे एक पुरुष प्राणी का बोध होता है तो इसके उधारन है बॉय यानि लड़का लायन यानि सीह ब्रदर यानि भाई horse यानि घोड़ा फिर होता है feminine gender जो है streling जिसका अरस है a noun that denotes a female animal यानि एक ऐसा नाम जो किसी streep राणी का बोध करता है तो इसके उधारण है girl यानि लड़की lioness यानि सीहनी sister यानि बेहन mere यानि घोड़ी फिर आता है common gender अब ऐसा gender का प्रकार हिंदी में नहीं पाया जाता तो यह एक महत्वपूर्ण अंतर है English और हिंदी के बीच तो इसका अर्थ है a noun that denotes आईधर a male और a female animal यानि एक ऐसा noun जिससे या तो किसी पुरुष या तो किसी स्तरी का बोध होता है तो इसके उधारने parents यानि माबाप child यानि बच्चा या बच्ची thief यानि चोर या चोर नी तो इसके बारे में more detail में आगे पढ़ेंगे और अंच में आता है neuter gender यानि नपुन सक्लिंग तो यहाँ एक ऐसा noun है जिससे किसी निर्जीव वस्तू का बोध होता है जो नाक तो पुरुष है नास्त्री है तो इसके उधारन है book यानि किताब toy यानि खिलोना bus वगेरा वगेरा तो चलिए अब आगे बढ़ते है तो चलिए सबसे पहले masculine gender के थोड़े उधारन देखते हैं तो पहला उधारन है lion यानि see her फिर है bull यानि bell फिर boy यानि लड़का king यानि राजा तो आप देख रहे हैं कि इन सारे शब्दों से किसी पुरुष प्राणी का वर्णन होता है और इसलिए इन सब को masculine gender कहा जाते हैं चलिए अब आगे बढ़ते हैं अब हम देखते हैं feminine gender के कुछ उधारन तो पहला उधारन है lioness यानि see her तो masculine gender में हमने पहला उधारन देखा था lion यानि see her तो उसके अनुरूप feminine gender का उधारन बनता है lioness वैसे ही अगला उधारन है cow यानि guy जो bell का streling है फिर है girl यानि लड़की जो लड़के का streling होता है और फिर है queen यानि रानी जो राजा का streling होता है तो अब ये सारे शब्द lioness cow, girl, queen ये सब किसी स्ट्री प्राणी का वर्णन करते हैं तो इसलिए इन्हें feminine gender का आ जाता है चलिए आगे बढ़ते हैं तो अब आता है common gender तो जैसे मैंने आपको बताया common gender एक ऐसा gender है जिससे या तो किसी पुरुष या किसी स्ट्री प्राणी का बोध होता है तो इसका मतलब है कि अगर मैं आपको common gender का कोई शब्द बताओ तो आपको यहन ही पता चलेगा कि मैं किसी पुरुष की बात कर रहा हूँ या किसी स्ट्री की बात कर रहा हूँ तो उधारन से आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा तो screen पर आपको बाई तरफ एक बच्ची दिख रही है और दाई तरफ एक बच्चा दिख रहा है अब हिंदी में तो बच्ची और बच्चा ये दो अलग-अलग शब्द है लेकिन अंग्रेजी में एक ऐसा शब्द है child जिससे या तो बच्ची का बोध होता है या बच्चे का बोध होता है इसका मतलब है अगर मैं child बोलता हूँ तो मैं शायद बच्ची की बात कर रहा हूँ या शायद बच्चे की बात कर रहा हूँ आपको पता नहीं चलेगा वैसे ही person का मतलब आदमी भी हो सकता है या महिला भी हो सकता है और student उसका अर्थ चात्र भी हो सकता है और चात्रा भी हो सकता है तो शायद अब आपको समझ में आ गया होगा कि अंग्रेजी में कुछ ऐसे शब्द है जिससे या तो किसी सुरी पराणी का बोध होता है या किसी पुरुष पराणी का बोध होता है और इन शब्दों को common gender की category में रखा जाता है चलिए अब जेंडर का आखरी प्रकार जो है नपुन्सक लिंग या न्यूटर जेंडर उसके कुछ उधारन देख लेते हैं तो पहला उधारन है ट्री यानि व्रुक्ष दूसरा उधारन है लैम्प यानि चिराग फिर पेन यानि कलम हाउज यानि घर बुक यानि किताब तो आपको इस चीज को समझने में शायद थोड़ी दिक्कत होगी क्योंकि हिंदी में हम निर्जीव चीजों को भी लिंक दे देते हैं जैसे मैं कहता हूं मेरी किताब ऐसा नहीं मेरा किताब तो इसका अर्थ है मैं कित आपको स्त्रीलिंग कह रहा हूं वैसे ही मैं कह रहा हूं मेरा घर तो मैं घर को पुलिंग कहता हूं लेकिन अंग्रेजी में इन शब्दों को ना तो पुलिंग कहा जाता है ना स्त्रीलिंग कहा जाता है तो ज्यादा तर निर्जीव चीजों को अंग्रेजी में न्यूटर gender की category में रखा जाता है अब हम जो पढ़ने वाले हैं वह काफी महत्वपोर्ण है अब हम देखेंगे ways of forming feminine from masculine यानि pulling से strilling बनाने के तरीके तो अगर मैंने आपको pulling शब्द दिया है और आपको उसका strilling बनाना है तो आप कैसे करेंगे वैसे इसका कोई नियम नहीं है जो मैंने आपको बता दिया और पिर आप हर pulling का strilling बना सकेंगे नहीं ऐसा कुछ नहीं है थोड़े शब्द एक नियम का पालन करते है थोड़े शब्द कोई और नियम का पालन करते है और थोड़े शब्द है जो कोई नियम का पालन नहीं करते तो मैं आपको हर कैटेगरी के शब्दों के थोड़े उधारण दूँगा पहले नियम का पालन करने वाले शब्दों का उधारण दूसरे नियम का पालन करने वाले शब्दों का उधारण और सब नियम की जानकरी होने के बाद आगे चलके आप अनुमार लगा पाएंगे कि अगर आपको कोई पुलिंग दिया तो उसका स्रीलिंग क्या होना चाहिए तो सबसे पहले हम देखेंगे वो शब्द जो कोई भी नियम का पालन नहीं करते यानि ऐसे शब्द जिनके स्रीलिंग एक पूरी तरह से अलग शब्द का उपयोग करके बनाये जाते हैं यानि using an entirely different word तो चलिए कुछ उधारन देखते हैं तो पहला उधारन है husband wife का husband यानि पती, wife यानि पतने तो husband और wife दोनों एकदम अलग शब्द है उन दोनों के बीच कोई pattern नहीं है तो यहाँ एक उधारन है जिसमें हम स्रीलिंग एक पूरी तरह से अलग शब्द का उपयोग करके बनाते हैं फिर है mother और father mother यानि मा, father यानि पता तो यहाँ mother और father एकदम अलग शब्द है और नीचे ही son और daughter son यानि बेटा, daughter यानि बेटी तो son और daughter भी एकदम अलग शब्द है तो इस category के तो उधारन हमने देख लिए अब आगे बढ़ते हैं अब दूसरा तरीका है by adding a syllable यानि एक शब्दांश जोड़कर स्ट्रीलिंग बनाना तो इसके भी कुछ तीन तरीके है उसके कुछ उधारन देख लेते है तो पहला उधारन है lion यानि सीह उसका feminine होता है lioness यानि सीहनी फिर poet यानि कवी उसका feminine poetess यानि कवी ये तरी फिर author यानि लेखक उसका feminine authores यानि लेखिका और air यानि उत्तराधिकारी उसका feminine air is यानि उत्तराधी कारेणी यहाँ पे air का spelling है ह-e-i-r लेकिन वो h silent होता है यानि वो बोलते नहीं हम लोग तो इसलिए इसको बोला जाता है air तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं अब दूसरा तरीका है e-s-s after dropping a vowel of the masculine ending यानि pulling शब्द के अंत में जो वोवल होता है उसे हटाओ और फिर e-s-s लगाओ तो पिछले ही लेक्चर में हमने पढ़ लिया है कि वोवल्स कौन से होते हैं a-e-i-o-u तो चलिए अब उधारन देखते हैं तो पहला उधारन है actor यानि अभिनेता और उसका feminine actress यानि अभिनेतरी अब actor का O जो एक वोवल है वो उमने हटा दिया तो बचा A-C-T-R और फिर ESS जोड दिया तो हमें मिला actress वैसे ही emperor यानि समराट तो उसका feminine empress यानि समरागनी फिर prince यानि राजकुमार तो उसका हुआ princess यानि राजकुमारी तो इसमें अब आप confused मत हुई है इसमें जो ant में E है prince का वो हमने हटा दिया है और फिर ESS जोड दिया है तो आपको देखने में शायर लगा होगा कि हमने SS जोड दिया है प्रिंस को नहीं लेकिन हमने प्रिंस के E को हटाया है और फिर ESS जोड दिया और आकरी उधारन है tiger यानि share तो उसका feminine हुआ tigress यानि share नी तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं तो अब हम देखेंगे other suffixes यानि दूसरे शब्दांश अब तक हमने जितने भी उधारन देखे उसमें या तो हमने एक एकदम नया शब्द यूस किया था feminine बनाने के लिए या तो ESS लगाते थे हम अंच में और अधिकतर शब्दों में अंच में ESS लगाने से ही काम हो जाता है लेकिन थोड़े शब्द ऐसे होते हैं जिनमें अंच में ESS के बदले कोई और शब्दांशिया कोई और syllable लगाना पड़ता है feminine बनाने के लिए तो चलिए अब हम उसके उधारन देखते है तो पहला उधारन है hero यानि नायक जिसका feminine होता है heroine यानि नाई का तो इसमें feminine बनाने के लिए हमने अंच में INE लगाया है वैसे ही सुल्तान यानि सुल्तान और उसका feminine होता है सुल्ताना तो अंच में सिर्फ हमने ए लगाया है और हमें feminine मिला है अब हम syllables से बाहर निकलते है और तीसरा तरीका देखते है याद कीज़े पहला तरीका था कि एक एकदम ही अलग शब्द इस्तमाल कीजिए दूसरा तरीका था कि इस syllable एड कीजिए और अब तीसरा तरीका है पहले या बाद में एक शब्द रखिए यानि place a word before और after तो इसके कुछ उधारन देखते है तो grandfather यानि दाद़ और grandmother यानि दादी तो father और mother हमें पता था तो दोनों के पहले अगर हमने grand डाल दिया तो हमें दो नए शब्द मिल गए grandfather और grand mother तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं अब हम जो concept देखने जा रहे हैं वो काफी महत्वपूर्ण है और हिंदी से थोड़ा बहुत male खाता है इससे कहते है personification इसके बारे में कुछ detail में पढ़ते है तो sometimes we talk of lifeless objects as once having life कभी-कभी हम निर्जीव चीजों के बारे में ऐसे बात करते है जैसे कि वे जिवित है जो हम हिंदी में अक्सर किया करते है we then regard them as males और females तभी हम उनका वर्गी करन पुलिंग और थ्रीलिंग में करते है the masculine gender is applied to objects of remarkable strength and violence उल्लेकनिय ताकत और हिंसा की वस्तुओं को पुलिंग वर्गी करत किया जाता है the feminine gender is applied to objects of remarkable beauty, gracefulness and gentleness उल्लेकनिय सुंदरता, नम्रता और आकर्षन की वस्तुओं को स्त्रीलिंग वर्गी करत किया जाता है तो चलिए कुछ उधारन देखते है तो पुलिंग यानि masculine gender के उधारन देख रहे है आपको sun यानि सूरज फिर winter यानि सर्दी time यानि समय तो याद कीजिए कि हमने कहा था कि उल्लेकनिय ताकत और हिंसा की वस्तुओं को पुलिंग वर्गी करत किया जाता है तो इन उधारन को देखके आप शायद समझ गए होंगे कि इसका आर्थ क्या है वैसे ही feminine gender के उधारन है और यानि प्रिथ्वी moon यानि चांद nature यानि प्रकृती तो मैंने कहा था कि feminine gender उल्लेकनिया, सुन्दरता आकर्षण और नमरता की चीज़ों को दिया जाता है और उधारन देखके आप समझ गए होंगे कि इसका अर्थ क्या है तो एक बात ध्यान में रखे अंग्रेजी में ज्यादा तर निर्जीव चीज़ों को नपुन तक लिंग ही वर्गी क्रूत किया जाता है यानि वे ना तो पुलिंग है ना स्त्रीलिंग है सिर्फ थोड़े ऐसे उधारण होते है चीज़ों के जिसे हम कभी-कभी पुलिंग कहते है और थोड़े उधारणों को हम स्त्रीलिंग वर्गी क्रूत करते है और हिंदी में हम ज्यादा तर चीज़ों को या तो पुलिंग वर्गी क्रूत करते हैं या स्त्रीलिंग तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं तो अब आज की लेक्चर में थोड़ी विविद बाते करते हैं आज हम देखेंगे Days of the Week and Months of the Year यानि सब्ता के दिन और साल के महीने तो चलिए सबसे पहले देखते है Days of the Week तो रविवार को इंग्लिश में संडे कहा जाता है सोमवार को मंडे मंगलवार को टुजडे बुदवार को वेनस्डे गुरुवार को सहस्डे शुक्रवार को फ्राइडे और शनिवार को सैटरे तो चलिए अब देखते हैं Months of the Year तो January को January कहा जाता है फरवरी को February March को March April को April May को May June को June July को July August को August September को September October को October November को November December को December तो चलिए अब पिछली लेक्चर में हमने जो एक्जाम ली थी उसके उत्तर आपको देते हैं तो यहां थे वो सब प्रश्न अब एक के बाद एक हम इन प्रश्नों को देखते हैं और उनके उत्तर मैं आपको बताता हूँ तो पहला प्रश्न था अंकित का अंकित संग्या का प्रकार बता हो तो अंकित किसी विशेश व्यक्ती का नाम है तो इसे लिए यह होगा proper noun तो इसका जवाब है proper और एक चीज ध्यान देने की यह है कि हर एक proper noun एक capital लक्षर से शुरू होता है तो एह यहाँ पे capital है फिर अगले sentence पे जाते है There are very few birds left in the city यहाँ city एक आम शब्द है और किसी विशेश शहर का बोध नहीं करता तो यहाँ हुआ common noun तो यहाँ हुआ common noun The ornaments were made from gold and silver यहाँ पे gold किसी पदार्थ का नाम है जिसे हम चीजे बनाते हैं तो gold हुआ material noun तो इसका जवाब है material याद कीजिए कि विछले lecture के material nouns के उधारन में भी मैंने gold बताया था तो यहाँ तो आपको आजाना चाहिए था फिर है The boy sat on the wooden bench अब यहाँ bench भी एक आम शब्द है किसी भी bench की बात कर सकता है तो यहाँ हुआ common noun अब आगे बढ़ते हैं अब है police could not control the crowd crowd यानी भीड और याद की यह के पिछले lecture में सामू एक संग्या यानी collective noun के उधारनों भी मैंने crowd लिखा था तो यहाँ भी आपसे हो जाएना चाहिए था crowd यानी एक लोगों का समूह तो वहाँ हुआ collective noun अब है रचना is a smart girl तो यहाँ पे रचना एक विशेश व्यक्ति का नाम है तो इसलिए यह हुआ proper noun अब है happiness is a matter of choice happiness यानी खुशी और खुशी एक भाव है तो इसलिए happiness हुआ एक abstract noun और अब आखरी वाक्या English is a very easy language अब English एक विशेश भाशा का नाम है तो यहाँ हुआ एक proper noun और आप बापस देख सकते हैं कि ए capital है तो proper noun का हर शव्यक्त capital letter से शुरू होता है तो मैं उमीद करता हूँ कि आपके बहुत सारे उत्तर सही हुए होंगे और अगर सही नहीं हुए तो कोई चिंता की बात नहीं आप बस मेहनत करते रहिए दीरे दीरे आप सीख जाएंगे तो आज के lecture के लिए इतना ही तो आपdefined लुप्या कि अञड़ है